मिलकीपूर विदानसवा शेत्र से इंडिया गटबंदन से कॉंग्रेस ने भी किया दावा कॉंग्रेस ने भी मिलकीपूर से मांगा टिकेट मिलकीपूर पहुँचे कॉंग्रेस के प्रदेश उपादिक्ष आलोग प्रसाद ने दी जान करी का कारे करताओं की मांग पर कॉंग्रेस भी कर रही है दावा मिल्की पूर सीट कॉंग्रेस के खाते में दी जाए दावा ठोकने के बाद मिल्की पूर शेत्र में सक्रिय हुई कॉंग्रेस 16 अक्टूर को मिल्की पूर शेत्र में होगा सम्विदान बचाओ सम्मिलन कॉंग्रेस के कई वरिष्ट नेता इस समयलन में होंगे शामिल इंडिया गट बंदन के घटक दल समाजवादी पार्टी से सांसत अवदेश प्रसाथ के बेटे अजीद प्रसाथ को भी टिकेट मिलने की उम्मीद सांसत अवदेश प्रसाथ कर चुके हैं दावा अगले शादव उनके बेटे को दे चुके हैं टिकेट यहां पर आएंगे और जन्दा को बताने का काम करेंगे कि किस तरह बीजेपी ने स्वामिधान है उसको तहस तहस करके उसको ताक पर रख दिया बिल्कुल उमीड है यहां के कार्कार्टाओन अपनी बात रखी हम लोगों ने वह प्रहाई कमातर अपनी बात रखी है इस अम्लोदा के अगर बात हो रही है तो मिल्कीपूर एक बहुत प्रेशिजिय सुनाओ माना जाएगा आयोज्या जिस तरह हम लोगों ने लड़ा इस गटबंधन में लड़ा और विजर्ड बहुत अच्छा मिला अधर के सिव जीतने का पूरा भारत में ने विश में ही संदेश गया उसी तरह हमारी भी मांग है अपने पंगल स्थाई का मान से हमारे हां कारकरतों के जो यहां डिमांड है यह है कि मिल्कीपूर विधान सबाज जो है वो पंगल इसके खाते में आनी चाहिए ताकि उसका मेसिज एक संदेश पूरे उत्तरपड़ेश में का पूरे भारत में जाए जाती है अब आप अपना मुबाइल रिपेरिंग कराएं विध और इसनल पार्ट के साथ जस्वन कालिकों हमें आईपोन स्पेस लिस्ट हाईवे प्लाजा के सामने मंडी चोहराया मत्राव